चौथा चैलेंज है अपनी पर्सनल लाइफ को बैलेंस करना। सेक्रेटरी ने आगे कहा कि मैंने सेलेक्टर को बोल दिया है कि तुम्हें नेक्स्ट मैच से सेलेक्ट कर ले। मुंबई के लेजेंड स्किपर ने मुझे इस लड़के को मुंबई के ड्रेसिंग रूम से बाहर रखने को बोला था। एक बार सुनील गवास्कर और अभिनव मुकुंद ने भी बीसीसीआई के सेलेक्टर्स पर ऐसा करने का ब्लेम लगाया था। यंग क्रिकेटर्स से स्टेट रणजी टीम्स में पोजीशन के बदले रिश्वत ली जा रही थी। इसके बाद दिल्ली पुलिस ने ग्यारह लोगों के खिलाफ एक एफ I R भी दर्ज की थी। ज्यादातर इंडियन क्रिकेटर्स हायर कास्ट के रहे हैं, मोस्टली ब्राह्मण्स, प्रीस्ट और स्कॉलर्स। इंडिया के बड़े बड़े पॉलिटिशियंस बीसीसीआई में इंपॉर्टेंट पोजीशंस होल्ड करना चाहते हैं। उस दिन मुझे रियलाइज हुआ कि ये दुनिया ऐसे ही चलती है। One needs to be extraordinary to be successful. नमस्कार दोस्तों, जो लोग Cricket को एज अ करियर चूज करना चाहते हैं या करने वाले हैं, उनके लिए कुछ पॉइंट्स जो मैं अभी बताने वाली हूँ वो बहुत जरूरी हैं। सबसे पहला है स्टार्ट अर्ली, क्योंकि मेरी रिसर्च के हिसाब से age is an important factor in cricket. Virat Kohli ने बारह साल की उम्र में Cricket खेलना शुरू कर दिया था। उनके पापा प्रेम कोहली ने नौ साल के विराट को प्रोफेशनल cricket एकेडमी में एडमिशन दिला दिया था, क्योंकि उन्हें पता था कि virat kohli नॉर्मल बच्चों से अलग Cricket खेलते हैं। कोहली ने बीस साल की उम्र में अपना पहला इंटरनेशनल डेब्यूट मैच खेला था। दो हज़ार दस में बाईस साल की उम्र में पहला टी ट्वेंटी मैच खेला था। इसी तरह मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर को चौदह साल की उम्र में ही रणजी ट्रॉफी के उन्नीस सौ सत्तासी अठासी सीजन खेलने के लिए सेलेक्ट कर लिया गया था। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। बैट्समैन रोहित शर्मा ने भी बारह साल की उम्र में Cricket कैंप ज्वाइन कर लिया था। फिर सौरव गांगुली ने टेंथ स्टैंडर्ड में अपने समर कैंप के दौरान Cricket खेलना शुरू कर दिया था। उन्नीस सौ नवासी में उन्नीस साल की उम्र में गांगुली ने बंगाल के लिए अपना पहला फर्स्ट क्लास डेब्यूट खेला था। सुनील गावस्कर भी Cricket में बाईस साल की उम्र से अड़तीस साल तक की उम्र तक एक्टिव थे। इसी के साथ हार्दिक पांड्या के फादर ने भी उन्हें काफी कम उम्र में किरण मोरेस cricket एकेडमी में एनरोल करा दिया था। बीस साल की उम्र से पांड्या बड़ौदा Cricket टीम के लिए खेल रहे हैं। ऐसा नहीं है कि अगर आप बहुत छोटी उम्र से खेल रहे हो तो ही आप कामयाब होंगे, लेकिन ये कॉमन ऑब्जर्वेशन है। एक्सेप्शंस हर जगह होते हैं। जैसे कि इंडिया के बैटिंग कोच रहे संजय बैंगर ने उनतीस साल की उम्र में अपना Cricket करियर शुरू किया था और आज वो रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के हेड हैं। दूसरा पॉइंट है enroll in a cricket academy as soon as possible. Virat Kohli ने बहुत अर्ली एज में West Delhi cricket academy join कर ली थी। इनफैक्ट इन सब प्लेयर्स ने सही Cricket एकेडमी को चूज करना भी एक टास्क है। ऐसी एकेडमी चूज करें जो आपके घर के पास हो। अकेडमी की सक्सेस स्टोरी एक बार देख लें, उनके कोचेस के बारे में पता करें, बच्चों के साथ उनका रेशियो देखें कि एक कोच कितने बच्चों को सिखा रहा है। कुछ अकेडमीज में अपना ट्रायल बुक करें और वहां जाकर जरूर देखें कि अकेडमी के पास खुद का Cricket ग्राउंड तक है या नहीं। अकेडमी का टाइमिंग फ्लेक्सिबल हो जिससे आपका स्कूल मिस ना हो। तीसरा पॉइंट है keep learning under a coach, because if you really have that desire to be a cricketer तो एक कोच का सपोर्ट आपको हमेशा सुपरवाइज करेगा।
जो कि एक फाउंडेशनल लेवल पर बहुत जरूरी है। चौथा पॉइंट है, हर लेवल पर एक प्रोफेशनल cricket टीम के अंडर खेलते रहें। खुद से प्रैक्टिस करना बहुत अच्छी बात है, पर फील्ड का एक्सपीरियंस टीम के साथ खेलकर ही होगा। स्कूलिंग के दौरान स्कूल की cricket टीम में खेलें, कॉलेज के टाइम पर कॉलेज की cricket टीम में खेलें, क्योंकि जितने ज्यादा cricket टूर्नामेंट्स आप खेलेंगे, कभी डिवीजन लेवल के या कभी डिस्ट्रिक्ट लेवल के, तो उतना ही ज्यादा आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा। फिर ऐसे ही धीरे धीरे आप रणजी ट्रॉफी खेलकर, दुलीप ट्रॉफी खेलकर, दियोदर ट्रॉफी खेलकर, ईरानी कप और विजय हजारे ट्रॉफी जैसे डोमेस्टिक cricket के टूर्नामेंट्स खेलकर, I P L, one day international, test matches और टी ट्वेंटी जैसे नेशनल और इंटरनेशनल cricket कप्स खेल पाएंगे। डोमेस्टिक cricket में सक्सेसफुल होने के बाद ही आप इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन के बारे में सोच सकते हैं। इनफैक्ट इंडिया की नेशनल टीम का हिस्सा बनने के लिए हर क्रिकेटर के लिए रणजी ट्रॉफी खेलना बहुत जरूरी है। रही एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात, तो एक क्रिकेटर बनने के लिए कोई फॉर्मल एजुकेशन नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी स्कूलिंग कंप्लीट करना इंपॉर्टेंट है because you should always have your backup. India में हमारे पास किसी भी फील्ड में इतनी जॉब्स अवेलेबल नहीं है कि सब उसकी तैयारी करें और हर किसी की जॉब लग जाए। पांचवा पॉइंट है, have strength and keep yourself physically fit. Cricket में आपकी फिजिकल फिटनेस भी बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। फिजिकल फिटनेस का एक प्रैक्टिकल एग्जाम होता है जिसका नाम है यो-यो एग्जाम या टेस्ट। हर एक क्रिकेटर को ये देना पड़ता है और अगर कोई प्लेयर इस एग्जाम में फेल हो जाता है तो बी सी सी आई उसे इंटरनेशनल cricket में कभी पार्टिसिपेट नहीं करने देता। इस यो-यो टेस्ट को नाइनटीन नाइंटी में एक साइकोलॉजिस्ट जेंस बैंक्स को द्वारा इन्वेंट किया गया था और इस टेस्ट में एक मैक्सिमम पॉइंट तक एरोबिक एक्टिविटी कराई जाती है, जिसमें बीस मीटर की दूरी पर इंक्रीजिंग स्पीड के साथ रनिंग करना भी शामिल है, जब तक एग्जॉशन की स्टेज ना आ जाए। साथ ही यो-यो टेस्ट दुनिया का सबसे कॉमनली कंडक्ट कराए जाने वाला फिटनेस टेस्ट है। अब तो इंडियन cricket टीम इसे अपने सिलेक्शन क्राइटेरिया की तरह यूज करती है। छठा पॉइंट है एक बैलेंस डाइट फॉलो करना। जरूरी विटामिन्स, प्रोटीन्स और मिनरल्स एक्यूरेट क्वांटिटी में लेना। स्टार स्पोर्ट्स को दिए गए एक इंटरव्यू में virat kohli बताते हैं कि वो एक वेजिटेरियन डाइट फॉलो करते हैं, ज्यादा तला हुआ खाना नहीं खाते। उनके नब्बे परसेंट मील में स्टीम्ड और बॉइल्ड डिशेस होती हैं। कोहली मैक्सिमम टाइम मसाले यूज नहीं करते, मैक्सिमम सिर्फ सॉल्ट, पेपर और लाइम का यूज करते हैं। विराट आगे कहते हैं कि उन्हें सैलेड्स खाना बहुत पसंद है, वो भी ऑलिव ऑयल की मिनिमल ड्रेसिंग के साथ। इसी के साथ ये हाईली प्रोटीशियस दाल, राजमा और लोबिया भी खाते हैं। एक सक्सेसफुल क्रिकेटर बनने के बाद पैसों की कोई कमी नहीं है, लेकिन उस लेवल तक पहुंचने के लिए हर स्टेप पर पैसों को इन्वेस्ट करना पड़ता है। जैसे कि बी सी सी आई ने अपने क्रिकेटर्स को चार कैटेगरीज में डिवाइड किया हुआ है, ए प्लस, ए, बी और सी ग्रेड। इनमें से ए प्लस कैटेगरी वाले क्रिकेटर्स को साल के सात करोड़ रुपए दिए जाते हैं, ए कैटेगरी वालों को पांच करोड़, बी कैटेगरी वालों को तीन करोड़ और सी कैटेगरी वालों को एक करोड़। यानी कि पैसा तो बहुत है, मगर क्रिकेटर बनने का प्रोसेस भी कोई सस्ता नहीं है। सबसे पहले इक्विपमेंट्स की कॉस्ट, फिर ट्रेनिंग और कोचिंग की फीस, फिर जिम की मेंबरशिप, फिजियोथेरेपी, पर्सनल ट्रेनर्स और आपके डाइट का खर्च।
साथ ही हर लोकल, रीजनल या नेशनल टूर्नामेंट्स में पार्टिसिपेट करने के लिए एंट्री फीस देनी पड़ती है, ट्रैवल की कॉस्ट, रहने का खर्च। इसीलिए एक एस्पायरेंट क्रिकेटर के लिए उसकी फैमिली का फाइनेंशियल सपोर्ट बहुत जरूरी है। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि cricket को एज अ करियर ऑप्शन चुनना कितना सही है, मतलब कितने परसेंट क्रिकेटर्स के सक्सेसफुल होने के चांसेस हैं। So to be very frank, ज्यादातर लोग जो cricket खेलते हैं वो प्रोफेशनल क्रिकेटर लेवल को कभी छू भी नहीं पाते। इवन इनमें से भी एक बहुत ही छोटा नंबर कभी इंटरनेशनल लेवल तक पहुंच पाता है। आपको सिर्फ एक मौका पाने के लिए भी एक अलग ही लेवल का प्लेयर होने की जरूरत है। मतलब रिसर्च के हिसाब से you are fighting against the odds. Cricketer बनने के इस प्रोसेस में एक प्लेयर को काफी सारे चैलेंजेस से डील करना पड़ता है। सबसे पहला है मेंटली हेल्दी रहने का चैलेंज, क्योंकि जब आप प्रोफेशनली cricket खेलेंगे तो मैच में खुद से कभी कुछ एक्सपेक्टेशंस होंगी, कभी आप उन पर खरे उतरेंगे तो कभी नहीं, पर ये चीजें आपको स्ट्रेस देंगी, एंजाइटी देंगी, इनफैक्ट डिप्रेशन तक क्रिएट कर सकती हैं। तो एक प्लेयर के लिए खुद की मेंटल हेल्थ को प्रायोरिटाइज करना बहुत जरूरी है। दूसरा चैलेंज है हार्ड हिटिंग कंपटीशन और करियर में अनसर्टेनिटी होते हुए आगे बढ़ते रहना। इसके बाद कभी टीम में सेलेक्ट ना होने का डर, हर मैच में खुद को प्रूव करने का प्रेशर, फिर इंजरीज या फिर स्टेबल करियर ना होने का डर। इनफैक्ट cricket में सक्सेस हमेशा एक इंडिविजुअल की परफॉर्मेंस पर डिपेंड नहीं करता, it's also your ability to work with the team. तीसरा चैलेंज है फाइनेंशियल इंस्टेबिलिटी का, क्योंकि भले ही टॉप क्रिकेटर्स अच्छा खासा कमा लेते हों, लेकिन cricket करियर के साथ हमेशा एक फाइनेंशियल रिस्क जुड़ा हुआ है। यहाँ हर कोई फाइनेंशियल सक्सेस अचीव नहीं कर पाता। कभी परफॉर्मेंस में फ्लक्चुएशंस तो कभी अपॉर्चुनिटीज ना मिलना फाइनेंशियल क्राइसिस क्रिएट कर देता है। चौथा चैलेंज है अपनी पर्सनल लाइफ को बैलेंस करना, क्योंकि क्रिकेटर के डिमांडिंग टाइम शेड्यूल की वजह से एक प्लेयर के लिए अपनी प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ में एक बैलेंस बनाना बहुत टफ है। पांचवा चैलेंज है इंजरीज का, क्योंकि cricket एक अच्छी फिजिकल फिटनेस डिमांड करता है और प्लेयर्स को इंजरीज होना बहुत कॉमन है। मसल स्ट्रेन होना, शोल्डर या बैक में प्रॉब्लम होना, cricket में सीवियर हेड इंजरीज भी हो जाती हैं, तो खुद को प्रोटेक्ट करना भी एक चैलेंज है। छठा चैलेंज है आइसोलेशन, ट्रैवल का स्ट्रेस और सोसाइटीज का क्रिटिसिज्म संभालना। मैचेस खेलने के लिए कभी एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करना, बहुत लंबे टाइम के लिए अपनी फैमिली और फ्रेंड्स से दूर रहना एक वॉइड और मेंटल स्ट्रेस देता है। अभी तक हमने बात की कि ये क्रिकेटर बनने का प्रोसेस क्या है और cricket as a career option कितना सेफ है, लेकिन अब पॉइंट ये है कि क्या अच्छी खासी मेहनत करने के बाद आपकी कामयाबी की कोई गारंटी है या नहीं। इसका जवाब है नहीं, क्योंकि नेशनल cricket को संभालने वाली बॉडी bcci पर भी करप्शन के आरोप लगते रहे हैं। बहुत बार क्रिकेटर्स को सेलेक्ट करने वाले नेशनल सेलेक्टर्स को भी गलत क्राइटेरिया यूज करने के लिए ब्लेम किया जाता है। bcci पर इंडियन Politics का भी काफी इन्फ्लुएंस है। एक anonymous sports writer, former fast bowler और कोच हमें बताते हैं कि बहुत टाइम पहले उनके एक फेलो फास्ट बॉलर ने उनसे उनके साथ वानखेड़े स्टेडियम में मुंबई cricket एसोसिएशन के सेक्रेटरी ऑफिस चलने के लिए कहा, वो भी प्रैक्टिस सेशन से पहले। फिर जब वो सेक्रेटरी ऑफिस पहुंचे तो सेक्रेटरी ने उस फास्ट बॉलर की तरफ देखकर पूछा कि तुम रणजी नेट्स पर क्यों नहीं आ रहे। सेक्रेटरी ने आगे कहा कि मैंने सेलेक्टर को बोल दिया है कि तुम्हें नेक्स्ट मैच से सेलेक्ट कर ले, पर तुम रेगुलरली आना शुरू करो।
इसके बाद ये एनोनिमस बॉलर बताता है कि फिर वो लड़का लोकल मैचेस में ज्यादा विकेट्स लिए बिना भी मुंबई के लिए खेला, सिर्फ तब के सेक्रेटरी के इंस्ट्रक्शंस पर। यही एनोनिमस कोच एक और इंसिडेंट बताते हैं कि तब के मुंबई सेलेक्टर्स के चीफ, जो कि एक फॉर्मर टेस्ट क्रिकेटर भी हैं, चेंबूर में इनके क्लब में आते हैं और वो एक लड़के को पॉइंट आउट करके इनसे पूछते हैं कि ये तो मुंबई वाला फास्ट बॉलर है ना। फिर ये हाँ कहते हुए बोलते हैं कि इसको तो लास्ट रणजी मैच से निकाल दिया गया था। इसके बाद मुंबई सेलेक्टर के हेड हंसते हुए कहते हैं कि क्या ही कर सकते हैं, मुंबई के लेजेंड स्किपर ने मुझे इस लड़के को मुंबई के ड्रेसिंग रूम से बाहर रखने को बोला था। वैसे तो ये बहुत प्रॉमिसिंग फास्ट बॉलर था, पर इसने ये गलती कर दी कि सीरियस कंडीशन में अपने टीममेट्स के साथ फनी वन लाइनर्स शेयर किए और इसको इस गलती का अब तक नतीजा भुगतना पड़ रहा है। इसी के साथ ये चीज हमें बताती है कि कैसे एक इंसान की सक्सेस में मेहनत के अलावा और भी काफी सारे फैक्टर्स डिपेंड करते हैं। बहुत बार नेशनल सेलेक्टर्स पर इरेगुलर सिलेक्शन क्राइटेरिया अपनाने के आरोप लगते हैं। सेलेक्टर्स से ये एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो टेस्ट और ओ डी आई टीम्स के लिए डोमेस्टिक cricket टूर्नामेंट्स जैसे कि रणजी और विजय हजारे ट्रॉफी की परफॉर्मेंसेस को देखकर प्लेयर्स को सेलेक्ट करें, मगर सेलेक्टर्स को ब्लेम किया जाता है कि वो आईपीएल की परफॉर्मेंसेस को देखकर प्लेयर्स को सेलेक्ट करते हैं। एक बार सुनील गवास्कर और अभिनव मुकुंद ने भी बीसीसीआई के सेलेक्टर्स पर ऐसा करने का ब्लेम लगाया था। Cricket की इस फील्ड में अगर रिश्वत की बात करें तो virat kohli को भी अपने टाइम पर अंडर सोलह में सेलेक्ट नहीं किया गया था क्योंकि उनके पापा ने रिश्वत देने से मना कर दिया था। रिश्वत के साथ ही यहाँ पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस काफी ज्यादा है। फॉर एग्जाम्पल, बिहार के मुख्यमंत्री रहे लालू प्रसाद यादव के बेटे तेजस्वी यादव ने बिना किसी मेरिट के रणजी ट्रॉफी खेला हुआ है। ऐसे ही सौराष्ट्र cricket बोर्ड के रह चुके प्रेसिडेंट के बेटे जयदेव शाह इंडिया की ए टीम के लिए खेल चुके हैं और रिटायर होने पर बोर्ड के प्रेसिडेंट बन गए थे। इसीलिए जूनियर cricket में सत्तर परसेंट इन्फ्लुएंस गेम है और तीस परसेंट डिजर्विंग प्लेयर्स भी अपनी मेरिट के दम पर टॉप लेवल पर पहुंच जाते हैं। इनफैक्ट बीसीसीआई की खुद की एंटी करप्शन यूनिट ने अभी दो साल पहले बताया था कि यंग क्रिकेटर्स से स्टेट रणजी टीम्स में पोजीशन के बदले रिश्वत ली जा रही थी। इसके बाद दिल्ली पुलिस ने ग्यारह लोगों के खिलाफ एक एफ I R भी दर्ज की थी, जिसमें कोचेस और स्टेट cricket बोर्ड के ऑफिशियल्स भी शामिल थे। एफ I R में लोगों के खिलाफ रणजी टीम्स में जगह दिलवाने के बदले अस्सी लाख रुपए तक की रिश्वत लेने का आरोप था। साथ ही क्रिकेटर्स को नॉर्थ ईस्टर्न टीम्स और डोमेस्टिक टूर्नामेंट्स में सेलेक्ट करने की बात कही गई थी। बल्कि चीटिंग के इस केस को तब रजिस्टर किया गया जब बीसीसीआई की एंटी करप्शन यूनिट के रीजनल मैनेजर अंशुमन उपाध्याय ने कहा था कि उनके पास कनिष्क गौर और शिवम शर्मा की कंप्लेंट्स आई हैं। फिर दिल्ली पुलिस की स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग कनिष्क गौर को एक cricket कोच ने अप्रोच किया था और पंद्रह लाख रुपए के बदले नागालैंड की रणजी ट्रॉफी टीम में एज अ गेस्ट प्लेयर पांच मैचेस खेलने की बात की थी। एक और क्वेश्चन जो बहुत लोगों ने उठाया है कि आखिर क्यों इंडियन cricket में दलित क्रिकेटर्स ना के बराबर हैं। इंडियन टेस्ट टीम के छियासी साल के पूरे इतिहास में टोटल दो सौ नवासी क्रिकेटर्स में से सिर्फ चार दलित क्रिकेटर्स इंडियन नेशनल टीम का हिस्सा रहे हैं, जिनका नाम है एकनाथ सोलकर, करसन घावरी, Vinod Kambli और भुवनेश्वर कुमार। साथ ही एक रिसर्च हमें बताती है कि ज्यादातर इंडियन क्रिकेटर्स हायर कास्ट के रहे हैं, मोस्टली ब्राह्मण्स, प्रीस्ट और स्कॉलर्स। एक दलित कॉलमिस्ट चंद्राभन प्रसाद बताते हैं कि ऐसा नहीं है कि लोग रॉड लेकर खड़े हैं कि कोई दलित क्रिकेटर ना बन जाए, बात सिर्फ इतनी सी है कि एक दलित क्रिकेटर को अपनी स्किल्स दिखाने तक के लिए भी बाकी क्रिकेटर्स से दोगुना अच्छा होने की जरूरत है। अब फाइनली अगर cricket वर्ल्ड कप और bcci में पॉलिटिकल फेवरिज्म की बात करें तो साल नाइनटीन नाइंटी में bcci असली पावर गेन करना शुरू करता है और इंटरनेशनल cricket हायरार्की में टॉप पर पहुंच जाता है। ऐसा करने में उस वक्त के bcci एडमिनिस्ट्रेटर जगमोहन मालविया का बहुत बड़ा रोल है। उस वक्त बैकरूम नेगोशिएशंस करके मालविया ने सब कॉन्टिनेंट cricket एलीज को कन्विंस कर लिया था that India has the right to hold nineteen ninety six cricket world cup in spite of England being considered as the favourite bid. इसके बाद दालमिया इंटरनेशनल cricket काउंसिल के पहले नॉन व्हाइट प्रेसिडेंट बने, जिससे इंटरनेशनल cricket में bcci का इन्फ्लुएंस और भी स्ट्रांग हो गया। इंडिया के बड़े बड़े पॉलिटिशियंस bcci में इंपॉर्टेंट पोजीशंस होल्ड करना चाहते हैं और इसीलिए bcci में इतना ज्यादा पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस बढ़ गया है। इंडियन सिटीजन्स ये एक्सपेक्ट करते हैं कि bcci को qualified cricket scholars, players, coaches और मैनेजरियल एक्सपर्ट्स चलाएं, लेकिन असलियत में इसे स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल कनेक्शंस वाले टॉप मोस्ट पॉलिटिशियंस चलाते हैं। bcci में करप्शन और बहुत सारे इश्यूज होने की वजह से दो हज़ार पंद्रह में इंडिया के सुप्रीम कोर्ट ने एक कमेटी बनाने की बात कही थी। फिर former supreme court justice Rajendra Mal Lodha के अंडर एक कमेटी बनाई गई जिसका नाम था लोधा कमेटी। फिर इस कमेटी ने bcci पर लगे ipl में हुई स्पॉट फिक्सिंग के एलिगेशंस की इन्वेस्टिगेशन की और एक साल बाद सुप्रीम कोर्ट को अपनी रिपोर्ट सौंपी, जिसमें कि सालों से हो रहे करप्शन का खुलासा हुआ। आपको बता दें कि भारत के बहुत सारे राजनेता bcci के ऊंचे पदों पर रह चुके हैं। फॉर एग्जाम्पल इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी भी साल दो हज़ार नौ से साल दो हज़ार चौदह तक गुजरात cricket एसोसिएशन के प्रेसिडेंट रह चुके हैं। साथ ही बीजेपी के प्रेसिडेंट रह चुके और इंडिया के होम मिनिस्टर अमित शाह भी गुजरात cricket एसोसिएशन के प्रेसिडेंट रह चुके हैं। लेकिन लोधा कमेटी के रिफॉर्म्स आते ही अमित शाह को अपनी पोजीशन से रिजाइन करना पड़ा और अभी प्रेजेंट में अमित शाह का बेटा जय शाह bcci का सेक्रेटरी है। इसके बाद एक और राजनेता अनुराग ठाकुर जो कि बीजेपी से हैं, दो हज़ार सोलह से दो हज़ार सत्रह तक bcci के प्रेसिडेंट रहे हैं, मगर लोधा रिफॉर्म्स की वजह से इन्हें भी रिजाइन करना पड़ा। फिर उन्होंने अपने भाई अरुण धूमल को bcci का ट्रेजरर बनवा दिया। लास्ट में लोधा कमेटी के अकॉर्डिंग कोई भी सत्तर साल या उससे ज्यादा उम्र का व्यक्ति bcci में कोई भी पोजीशन होल्ड नहीं कर सकता, मगर फिर भी गुजरात पुलिस के सत्तर साल की उम्र के former director general Shabbir Hussain Khandwawala को bcci की एंटी करप्शन सिक्योरिटी यूनिट का हेड बना दिया गया था। इसी के साथ मुझे क्रिकेटर virat kohli के द्वारा बोली गई एक लाइन याद आती है, that one needs to be extraordinary to be successful. Kohli एक इंटरव्यू में बताते हैं कि जब दिल्ली जूनियर cricket टीम में मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ तो उस वक्त मुझे बहुत बुरा लगा और मैं बहुत रोया। virat kohli आगे बताते हैं कि उस दिन मुझे रियलाइज हुआ कि ये दुनिया ऐसे ही चलती है और अगर आपको अपनी जिंदगी में कुछ बड़ा हासिल करना है तो ऐसा कुछ करना होगा जो बाकी कोई नहीं कर रहा। And now as we all know that he is one of the richest cricketer of India. धन्यवाद, जय हिंद।